नमस्कार आप देख रहे हैं चेन न्यूज और मैं हूँ आपके साथ अभिशेक इस देश में जिस मुद्दे पर सबसे ज़्यादा राजनीती होती है तो उसका नाम है धर्म खाज कर हिंदू और मुसल्मान मजब के बीच नेता राजनीती कर अपने सत्ता की रोटी सेखते हैं बर्दमान समय की बात करें तो जम्मो और कस्मीर के मुद्दे को भी कई नेता हिंदू और मुसलिम के धर्म के नाम से जोर कर अभी भी राजनीती कर रहे हैं जी हाँ, अगर हम बात करें मुस्लिम धर्म की, तो उसमें दाड़ी रखने का प्रथा बहुत पहले से ही चलता आ रहा है, लेकिन आज जो खबर सामने आई है उसने सब को हैरान कर दिया, जी हाँ, उत्तर प्रदेश के एक मुस्लिम लर्के ने गर्मी के कारण पहले तो दिल् जलता है कि मुसल्मान में दाड़ी कटवाने को लेकर कितना खौफ है और मुसल्मानों में दाड़ी कटवाना कितना नापात माना जाता है। चाता बनाने का काम करता है वह गुरुबार की सुबह अपने दोस्तों के पास दिल ली गया था उसके मुताबिक हजूरी पुष्टे के पास पहुंच कर एक हैर सेलून में उसने अपनी दाड़ी कट वा ली रात करें दस बजे वह बागपत में अपने घर पहुंचा समाज वह परिवार के डर से उसने अपने घरवालों को बताया कि ट्रेन में सराती तक्तों ने उसके साथ मारपीट की और उसकी दाड़ी काट दी घरवालों ने उसकी बात पर बिस्वास भी कर लिया कोई ना सक करे इसलिए उसने अपने कपड़े भी फार दिये यह मामला आग की तरह पूरी छेतर में फैल गया लोगों ने सोसल मीडिया पर मैसेज वाइरल कर दिये वहां के एसपी ने इस यूबक से पूछ दाज का जांच परताल की जिसमें यूबक के द्वारा की गई हरकतों का पता चल गया बाद में मुहमत फारुक ने कोतवाली से हाथ जोड़कर और कान पकरकर अपनी गलती के लिए माफी मंगवाई एसपी का कहना है यूबक के साथ कोई घटना नहीं हुई उसने गलत जानकारी दी थी इस घटना से साथ पता चलता है कि मुसल्मानों के लिए दाड़ी रखना कितना पाक माना जाता है मुसल्मान धर में दाड़ी रखने की पर्मपरा बहुत पुराने से ही चलती आ रही है अब आप इस मुद्दे को कैसे देखते हैं इस पर अपनी राय हमें comment box के जरिये जरूर साजा करें और जो लोग HCR news पहली बार देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर बैल आइकन दवाना ना भूलें धन्यवाद